Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूं, अगर किसी भी इंसान को भयंकर से भयंकर हाथ पैरों में दर्द रहता है तो उसे सिर्फ और सिर्फ तीन दिन के अंदर कैसे ठीक किया जा सकता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको थकावट बहुत ज्यादा रहती है, तो ये नुस्खा थकावट को दूर करता है, कमजोरी को दूर करता है। एक्चुअली थकावट और कमजोरी हमारी बॉडी में आती क्यों है उसके बारे में भी आपको बताऊंगी, क्योंकि कुछ लोगों में तो ये समस्या होती है थकावट की और कुछ लोगों में नहीं होती। दोस्तों, आज का ये नुस्खा जो है वो बहुत ही साधारण सी चीज से बनने वाला है, यानी कि सिर्फ दो चीजों से ये नुस्खा तैयार हो जाता है और तीन दिन के अंदर आपकी थकावट को दूर कर देगा। इसके साथ दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर किसी इंसान की नसों में ब्लॉकेज है, थकावट और कमजोरी के साथ साथ हाथ पैरों में दर्द के साथ साथ अगर किसी भी इंसान को नसों में ब्लॉकेज है या खून गाढ़ा होने की समस्या है तो उसने कौन सी चीज एक और ज्यादा इसमें मिक्स करनी है। और इसके अलावा अगर किसी इंसान को वात रोग है, यानी कि वायु के रोग ज्यादा है, जोड़ों में घुटनों में दर्द रहता है, तो उन लोगों ने इस नुस्खे के अंदर कौन सी चीज मिक्स और करनी है। दोस्तों ये फॉर्मूला बहुत फायदेमंद है, सिर्फ तीन दिन के अंदर आपके हाथ पैरों के दर्द को ठीक कर देगा। आपको दवाई नहीं लेनी पड़ेगी, ये मैं आपको पक्का बता देती हूँ, क्योंकि इसे लेने के बाद आपको दवाई लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक्चुअली होता क्या है, जब हमारे हाथ पैर बहुत ज्यादा दर्द करने लगते हैं, थकावट बहुत ज्यादा रहने लगती है, कुछ लोग तो ऐसे हैं जो काम नहीं करते और काम को देखकर ही थकावट आने लगती। कुछ लोगों में तो ये आलस के कारण होता है, लेकिन कुछ लोगों में ये थकावट के कारण होता है, यानी शरीर उस काम को करने के लिए मानता ही नहीं है कि मेरे में इतनी एनर्जी है ही नहीं। तो दोस्तों आज का ये नुस्खा बहुत पावरफुल है, सिर्फ दो चीजों से बनने वाला है। दो चीजों से ये नुस्खा तैयार होगा। ये खून की कमी को दूर करेगा, थकावट कमजोरी को दूर कर देगा। इसके अलावा अगर आप नसों की ब्लॉकेज को दूर करना चाहते हैं तो सिर्फ एक चीज और मिक्स कीजिएगा, और अगर आपको वात रोग है तो आपने एक चीज और मिक्स करनी है, फिर नसों में ब्लॉकेज वाली चीज आपने मिक्स नहीं करनी। ये सारी की सारी चीजें मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ। तो चलिए दोस्तों जानते हैं इसे बनाना कैसे है। तो दोस्तों सबसे पहले हमने यहाँ ले लेने हैं अखरोट। हमें इतने सारे अखरोट का एक साथ सेवन नहीं करना, ध्यान रखिए। इन अखरोट के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड काफी अच्छी मात्रा में होता है, जो कि हमारी नसों की ब्लॉकेज को खोलने के साथ साथ हमारी बॉडी को नेचुरल ऑयल प्रोवाइड करता है। यानी कि जो घुटनों में, जोड़ों में ग्रीस की कमी हो जाती है या लुब्रिकेंट कम हो जाता है, चिकनाहट कम हो जाती है, उसको दोबारा बनाने का काम करता है। कभी-कभी घुटनों से, जोड़ों से आवाज आनी शुरू हो जाती है, तो उसको भी ये दोबारा बनाने का काम करता है। अगर किसी इंसान को बुरा कोलेस्ट्रॉल बढ़ता हो बॉडी के अंदर तो उनको भी अखरोट का सेवन रोजाना जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों आपने दो अखरोट लेने हैं और उनको तोड़ लेना है। मैं आपको करके बता रही हूँ साथ में, इनको तोड़कर छोटे-छोटे पीसेस में काट लेना है या हाथ से तोड़ लीजिए। दोस्तों ये अखरोट के अंदर ओमेगा थ्री होता है जो हमारी थकावट को भी दूर करता है, वात रोगों को भी दूर करने की कैपेसिटी रखता है।
तो दोस्तों, दूसरी चीज जो हम इसमें ले रहे हैं वो है किशमिश। ध्यान रखिएगा, ये किशमिश है और आपने किशमिश का ही इस्तेमाल करना है। ये काली किशमिश है, आपने मुनक्के का इस्तेमाल नहीं करना। मैं आपको मुनक्के और किशमिश दोनों दिखा रही हूँ, तो डिफरेंस आप जरूर देख लीजिएगा। एक्चुअली जो मुनक्के होते हैं उनके अंदर बीज होता है और जो किशमिश होती है उनमें बीज नहीं होता। किशमिश जो होती है वो हमारे खून को बढ़ाने का काम करती है। जब हमारी बॉडी के अंदर, जैसे कि मैंने आपको बताया था, पैरों में हाथों में दर्द होने का कारण क्या है, बॉडी के अंदर खून की कमी और कैल्शियम की कमी। तो जो ये किशमिश है ये दोनों कमियों को दूर करने का काम करती है, इसीलिए इसका इस्तेमाल हमने करना है। किशमिश का इस्तेमाल हमने 10 दाने लेने हैं किशमिश के, जैसे कि ये एक दाना है, वैसे आपने 10 दाने लेने हैं किशमिश। उसके बाद हमने क्या करना है दोस्तों, फैटलेस दूध लेना है, यानी कि क्रीम उतरा हुआ दूध लेना है हमने एक गिलास, और इसके अंदर इन दोनों चीजों को डाल देना है और उबाला देना है, यानी कि अखरोट को और हमने किशमिश को बीच में डालकर उबाला देना है। उबाला हमने 5 से 7 मिनट के लिए देना है। जब ये अच्छे से उबाला आ जाए, ये हमारा दूध तैयार हो गया। अब मैं आपको ये बता रही हूँ, जिनको थकावट है, हाथ पैरों में दर्द रहता है और कोई भी समस्या नहीं है लेकिन थकावट कमजोरी ज्यादा रहती है, तो उन लोगों ने ऐसा दूध बनाकर रात को सेवन करना है। लेकिन अगर किसी इंसान को बहुत ज्यादा नसों में ब्लॉकेज रहती है, खून गाढ़ा हो चुका है, नसों में ब्लॉकेज आ रही है, आर्टरीज में ब्लॉकेज आ रही है या बुरा कोलेस्ट्रॉल बॉडी में बढ़ता है, तो उन लोगों ने क्या करना है, ये दालचीनी है तो आपने दालचीनी सिर्फ 2 चुटकी दालचीनी का पाउडर, ये मैं आपको स्टिक दिखा रही हूँ लेकिन आपको पाउडर भी साथ में दिखाया जा रहा है दोस्तों, सिर्फ 2 चुटकी दालचीनी का पाउडर इसी दूध में मिक्स कर दीजिए और आपने उबाला एक और देना है। उसके बाद ध्यान रखिएगा, दालचीनी पाउडर डालने के बाद एक उबाला आपने और देना है ताकि इसका अरोमा, इसके गुण भी उस दूध में चले जाएं। इस दूध को छानना नहीं है, एज it is ही आपने पीना होगा। जिनको भी नसों में ब्लॉकेज रहती है तो उन्होंने दालचीनी 2 चुटकी जरूर मिक्स करनी है दोस्तों। लेकिन अगर किसी इंसान को नसों में ब्लॉकेज नहीं है लेकिन वात रोग है, यानी कि जोड़ों में घुटनों में दर्द रहता है, तो उन लोगों ने क्या करना है, यानी कि वात जो है वो घुटनों में जाकर जमा हो चुकी है, जोड़ों में जमा हो चुकी है, हाथ पैर हिलते नहीं है या मुड़ते नहीं है, तो दोस्तों उन्होंने हल्दी यानी कि टर्मरिक, इसके अंदर करक्यूमिन पाया जाता है दोस्तों। ये हल्दी जो है ये वात को शरीर से बाहर करती है। अगर रोजाना हल्दी वाला अकेला दूध भी पी लिया जाए या फिर आप हल्दी को पानी के अंदर मिक्स करके, गुनगुने पानी के अंदर मिक्स करके भी ले सकते हैं, लेकिन अगर जो नुस्खा बता रही हूँ वैसे आप लेते हैं तो आपको बेनिफिट बहुत ज्यादा मिलेंगे दोस्तों। सिर्फ आपने 2 से 3 चुटकी हल्दी पाउडर इस दूध के अंदर मिक्स करना है। अब आपने इस दूध को उबाला नहीं देना अगर आप हल्दी डाल रहे हैं दोस्तों। इस तरीके से ये जो दूध तैयार हो चुका है, इसको उबाला आ चुका है, पूरा पक चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से ये जो दूध तैयार हुआ है इसका सेवन आपने रोजाना रात को करना है।
थकावट, कमजोरी को तो दूर करेगा ही, दालचीनी डाल दोगे तो ये खून को भी पतला करेगा, नसों की ब्लॉकेज को भी दूर करेगा। और अगर आप दालचीनी की बजाय हल्दी डाल देंगे तो ये बॉडी में से वात और वायु को दूर करने का काम करेगा। दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन, ये जानकारी यहीं तक थी। मैं उम्मीद करती हूँ, आशा करती हूँ कि आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर आपकी कोई भी सवाल है तो ज़रूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।